हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस video की तो ये video हमारा दिसंबर मंथ का current affairs का डिस्कशन का लेक्चर है, जिसके अंदर हम बेसिकली यहाँ पे आज बात करेंगे आर्ट एंड कल्चर के current affairs की। स्टूडेंट्स, आर्ट एंड कल्चर की काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, चाहे हमारे prelims का एग्ज़ाम हो, चाहे हमारे मेंस का एग्ज़ाम हो, या हमारे पर्सनल इंटरव्यू की जो स्टेज होती है उसके समय भी आर्ट एंड कल्चर के जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हो, आप कौन से एरिया से बिलोंग करते हो, या आपकी जो डोमेन है, आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट क्या है, उसको देखते हुए आपसे आर्ट एंड कल्चर के जो क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं, या कोई current affairs से रिलेटेड जो टॉपिक news के अंदर रहा हो। बेसिकली अगर हम बात करें स्टूडेंट्स आर्ट एंड कल्चर की, तो हमारे prelims के अंदर में, मेंस के अंदर में और पर्सनल इंटरव्यू का जो स्टेज है उन तीनों के अंदर आपको आर्ट एंड कल्चर की जो इम्पोर्टेंस है वो देखने को मिलती है। prelims के अंदर आप देखिए कि 4 से 5 क्वेश्चन हैं जो आपको कंप्लीटली आर्ट एंड कल्चर से देखने को मिलेंगे। मेंस के अंदर 10 से 15 मार्क्स या 15 से 20 मार्क्स के आसपास जो वेटेज है वो आपको जीएस का जो पेपर 1 है उसके अंदर देखने को मिलता है। और अगर हम बात करें पर्सनल इंटरव्यू, उसके अंदर भी आपसे जो क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। स्टूडेंट्स, आर्ट एंड कल्चर के अगर हम सब्जेक्ट की बात करें तो काफ़ी इजी है। आर्ट एंड कल्चर से जो रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, जो current affairs के जो टॉपिक हैं, उनको यहाँ पे रिलेट करना आपका जो स्टैटिक पार्ट है उसके साथ में। आप बेसिकली अगर हम एग्जांपल की बात करें, आप देखिए कि अगर कोई टेम्पल है, सपोज कीजिए कि कोई टेम्पल है वो news के अंदर में है। अब अगर कोई टेम्पल news के अंदर है तो आपको पता होना चाहिए कि वो कौन सी डायनेस्टी के समय बना था, क्या आर्किटेक्चर में कोई डिफरेंट है, क्या उसमें कोई स्पेशल यूनिक वहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक है टेम्पल के अंदर, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। क्योंकि स्टूडेंट्स जो क्वेश्चंस हैं वो इसी बेसिस पे बनते हैं। आप देखिए कि कल्याणा मंड कल्याणा मंडपा बेसिकली एक कॉन्सेप्ट है जो विजयनगर के स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है उसके अंदर आपको देखने को मिलता है। तो इससे रिलेटेड यूपीएससी ने 2018-19 के समय में क्वेश्चन पूछा था। अब वो आपको पता होना चाहिए कि टेम्पल का जो यूनिक यहाँ पे आर्किटेक्चर क्या है या यूनिक क्वालिटी क्या है उसके बारे में। कोई भी पर्सनैलिटी अगर news के अंदर रही है तो उन पर्सनैलिटी का क्या कंट्रीब्यूशन है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इस तरीके के जो सवाल हैं वो आर्ट एंड कल्चर से जो पूछे जाते हैं, बेसिकली आपको इस तरीके से आर्ट एंड कल्चर को प्रिपेयर करने की ज़रूरत है काफ़ी होलिस्टिक वे में, और काफ़ी ईजी भी है स्टूडेंट्स, क्योंकि अगर आप आर्ट एंड कल्चर को अगर आप प्रिपेयर करोगे तो आर्ट एंड कल्चर को प्रिपेयर करने के साथ में जो आपका एंशिएंट हिस्ट्री का जो पार्ट है, जो मेडिवल हिस्ट्री का पार्ट है, वो ऑटोमेटिकली साथ ही साथ प्रिपेयर होता रहेगा। क्योंकि आप आर्ट एंड कल्चर को और जो हिस्ट्री का जो सेक्शन है उसको आप अलग नहीं कर सकते, आप उनको डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, दोनों एक दूसरे के साथ में वेल कनेक्टेड हैं स्टूडेंट्स। तो हम यहाँ पे बेसिकली आर्ट एंड कल्चर का जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे जो फर्स्ट टॉपिक है जो न्यूज़ के अंदर में था, वो दो स्कीम है स्टूडेंट्स। हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की स्कीम है वो न्यूज़ के अंदर में थी, उनके बारे में बात करते हैं। म्यूजियम ग्रांट स्कीम है कि म्यूजियम्स को ग्रांट है वो प्रोवाइड करनी है जिससे म्यूजियम्स का डेवलपमेंट हो सके। और उसी स्कीम का एक पार्ट है scheme for promotion of culture of the science, कि साइंस का जो कल्चर है उसको यहाँ पे प्रमोट किया जा सके। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता होगा, हमारे जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल ड्यूटीज़ में एक फंडामेंटल ड्यूटी है कि कंट्री के अंदर जो साइंटिफिक टेम्पर है उसको प्रमोट करना है। तो जो साइंटिफिक टेम्पर यहाँ पे जो कल्चर ऑफ साइंस है उसको उसकी इस स्कीम के थ्रू भी बेसिकली वो हो रहा है। ये बेसिकली मेरे को जस्ट जस्ट याद आया तो मैंने आपको यहाँ पे बताया कि एक साइंटिफिक जो कल्चर है उसको डेवलप करना, साइंटिफिक टेम्पर को डेवलप करना हमारी एक फंडामेंटल ड्यूटी है, जो 51 ए के अंदर आर्टिकल 51 ए के जो सेक्शंस हैं उनके अंदर मेंशन है। सबसे पहले हम बात करते हैं स्कीम के बारे में। म्यूजियम ग्रांट स्कीम, जैसे कि स्कीम के नेम से ही शो हो रहा है कि म्यूजियम्स को ग्रांट है वो प्रोवाइड करना है। क्यों ग्रांट प्रोवाइड करनी है सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स, हमारे डीपीएसपी और फंडामेंटल ड्यूटीज़ के अंदर ही मेंशन है कि हमारे जो कंट्री का जो हेरिटेज है उसको हमको प्रोटेक्ट करके रखना है, चाहे वो नेचुरल हेरिटेज हो, चाहे वो हिस्टोरिकल हेरिटेज हो, कोई भी कल्चरल रिलेटेड जो एक्टिविटी हैं उनको हमको प्रोटेक्ट करके रखना हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम इस कंट्री के सिटीजन हैं। तो ऐसे ही स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं हमारी गवर्नमेंट के द्वारा। तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा ये जो दो स्कीम है वो लॉन्च की गई हैं कि scheme for museum grant scheme है और scheme for promotion of culture of the science. इसका मेन यहाँ पे जो मोटिव है ये है कि यहाँ पे जो म्यूजियम है उनका डेवलपमेंट हो सके, उनको हम मॉडिफाई कर सकें। तो modification and development of the museums. Students, present समय में हमारे कंट्री में जो म्यूजियम जो कॉन्सेप्ट है वो इतना पॉपुलराइज नहीं है, क्योंकि हमारी यूथ है वो इतना कनेक्टिविटी नहीं है म्यूजियम्स के साथ में। आप देखिए कि फ्रांस नाम का एक कंट्री है, उसका कैपिटल है पेरिस। उसके अंदर अगर आप विजिट करते हो तो आप वहाँ पे जाके देखो कि वहाँ पे जो म्यूजियम्स हैं उनकी जो संख्या है, उनकी जो नंबर ऑफ म्यूजियम्स हैं उस कंट्री के अंदर में, फ्रांस के अंदर में, वो काफ़ी ज़्यादा हैं। आप देखें कि इसी वजह से यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो भी आपको पेरिस में देखने को मिलता है। हिस्टोरिकली एंड कल्चरली जिस तरीके से वो सिटी डेवलप की गई है। स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम बात करें म्यूजियम ग्रांट स्कीम की, तो यहाँ पे म्यूजियम्स को बेसिकली यहाँ पे डेवलप करना है, मॉडिफाई करना है, ये इसका मेन एम है।
इसके अलावा स्टूडेंट्स यहाँ पे बेसिकली इसी स्कीम के वन ऑफ द कंपोनेंट ये भी है कि जितने भी हमारे म्यूजियम्स हमारे एग्जिस्ट करते हैं उन म्यूजियम्स को यहाँ पे डिजिटलाइज करना, जिससे उन म्यूजियम्स को डिजिटल वे में लोगों तक पहुँचाया जा सके। म्यूजियम्स के अंदर क्या चीज़ प्रिजर्व की गई है, क्या चीज़ वहाँ पे रखी गई है, तो उसको यहाँ पे लोगों तक पहुँचाया जा सके, जिससे उसको म्यूजियम को डिजिटलाइज करना भी एक कंपोनेंट है इस स्कीम का। स्टूडेंट्स इसी स्कीम के थ्रू यहाँ पे जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है वो प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि फंडिंग तो देखिए हर किसी काम के अंदर ज़रूरी है, चाहे वो क्लाइमेट चेंज का वर्क हो, चाहे वो म्यूजियम का वर्क हो, चाहे किसी भी चीज़ से रिलेटेड जो फंडिंग है वो एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट रहेगा, क्योंकि फंडिंग तो प्रोवाइड की ही जाएगी किसी भी अगर एक्टिविटी को अगर करना है तो। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा जो फंडिंग है वो प्रोवाइड की जाती है। कोई भी सोसाइटी है जो सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के थ्रू उसको रजिस्टर किया गया है, या कोई पीएसयू है, कोई यहाँ पे अगर हम बात करें लोकल बॉडी है, ऑटोनोमस बॉडी है, स्टेट गवर्नमेंट की कोई सोसाइटी है, तो उसको यहाँ पे फंडिंग प्रोवाइड की जाती है। जो बेसिकली जिनका जो वर्क ऑफ डोमेन है वो होना चाहिए कल्चर का प्रिजर्वेशन, म्यूजियम्स का प्रिजर्वेशन, हमारे जो हेरिटेज है उसको वो प्रोटेक्ट करते हैं। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें इसी स्कीम का, म्यूजियम ग्रांट स्कीम का, इसी स्कीम के थ्रू जो गुजरात के अंदर वडनगर है, गुजरात के अंदर जो वडनगर है उसके अंदर बेसिकली एक म्यूजियम है, उसका यहाँ पे कंस्ट्रक्शन किया गया है। अब म्यूजियम अगर, अगर हम बात करें वडनगर की स्टूडेंट्स, तो वडनगर के अंदर जो म्यूजियम बनाया गया है, अब यहाँ पे वडनगर भी न्यूज़ के अंदर में था पिछले कुछ समय से। वडनगर न्यूज़ के अंदर में क्यों था? अभी रिसेंटली यूनेस्को की जो टेंटेटिव लिस्ट है हेरिटेज साइट्स की, उसके अंदर वडनगर को यहाँ पे लिस्टेड किया गया है इंडिया के द्वारा। गुजरात की दो साइट हैं, एक वडनगर है, दूसरा मोदेरा का जो सन टेम्पल है उसको यहाँ पे लिस्ट किया गया है, टेंटेटिव लिस्ट के अंदर में रखा गया है इंडिया के द्वारा यूनेस्को का हेरिटेज जो उसको स्टेटस है वो प्रोवाइड किया जा सके। अब आप देखिए कि वडनगर बेसिकली क्यों फेमस है। स्टूडेंट्स वडनगर के अंदर एक्सकावेशन की जो एक्टिविटी हैं, जो वहाँ पे जो खुदाई की गई हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा, या जितने भी जो लोग हैं इस सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, उनके द्वारा वहाँ पे जब खुदाई की गई तो वहाँ पे बेसिकली पुरानी पुरानी चीज़ें निकली हैं, जो आर्टिफैक्ट्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं बुद्धिस्ट एरा के समय के। इवन यहाँ पे ऐसा भी बताया जाता है कि जो सिक्स, जो सेवन्थ सेंचुरी के समय में, सिक्स फोर्टी के आसपास के समय में जो चाइनीज ट्रेवलर हैं हीन श्यांग, हीन श्यांग जो हर्षवर्धन के समय में यहाँ पे आए थे, हर्षवर्धन वो ही हैं जो कन्नौज से रूल किया करते थे। पहले उनका जो जो राज्य है वो थानेसर जो हरियाणा के अंदर लोकेटेड है वहाँ पे हुआ करता था। बाद में उन्होंने अपने बहन का जो राज्य और अपना जो राज्य है उसको मिलाया और उसके साथ उनका जो किंगडम है काफ़ी बड़ा किंगडम बन गया था, जो कन्नौज से रूल किया करते थे हर्षवर्धन। उसके समय में हीनश्यांग इंडिया के अंदर विजिट करते हैं। हीनश्यांग ने बेसिकली बताया है कि वडनगर बेसिकली वो जगह थी यहाँ पे लर्निंग सेंटर हुआ करते थे, जो मोनेस्ट्री हैं वो चला करती थी। यहाँ पे जो लोग हैं दूर दूर से आया करते थे पढ़ने के लिए। यहाँ पे बुद्धिस्ट का जो लर्निंग सेंटर था वडनगर, इसी वडनगर की अगर हम बात करें खुदाई के अंदर काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें मिली हैं जो बुद्धिस्ट कल्चर के बारे में शो करती हैं, बुद्धिस्ट कल्चर से रिलेटेड जो उनकी कनेक्टिविटी है उसको बताती हैं। तो स्टूडेंट्स इस वजह से वडनगर है वो न्यूज़ के अंदर में था। सेकेंड, अगर हम बात करें इसी वडनगर से यहाँ पे गुजरात के अंदर इस वडनगर को यहाँ पे पॉपुलराइज करने के लिए जो म्यूजियम है, म्यूजियम की बिल्डिंग है वो कंस्ट्रक्ट की गई है हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा या म्यूजियम ग्रांट स्कीम के द्वारा। स्टूडेंट्स ऐसी ही एक अगर हम बात करें कि वडनगर के बारे में, तो वडनगर के अलावा मोदेरा जो टॉपिक है वो न्यूज़ के अंदर है, तो वडनगर की रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको डिटेल में पता होनी चाहिए। तो आपके लिए ये टॉपिक है वडनगर के बारे में, आप डिटेल से पता कीजिए क्यों इस सिटी को लिविंग सिटिंग के रूप से जाना जाता है। जब हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर जब गुजरात के चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे तो उन सम उस समय से ही कंटिन्यू वो इस सेक्टर से रिलेटेड वर्क करते रहे हैं कि वडनगर को जो बेसिक प्लेस है, जो हिस्टोरिकल प्लेस है उसके रूप में दर्ज किया जा सके, वडनगर का जो कंट्रीब्यूशन है बुद्धिस्ट का लर्निंग सेंटर के रूप में। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें वडनगर की, तो वडनगर के अंदर दो तोरण हैं जो, जो बेसिकली येलो सैंड स्टोन के बने हुए हैं, जो पीली मिट्टी होती है उसके वो बने हुए हैं। तो तोरण बेसिकली यहाँ पे वडनगर के अंदर जो फोर्टिफाइड सिटी है उसके अंदर हमको देखने को मिलते हैं और उन्हीं तोरन्स के अंदर हमको देखने को मिलता है कि कोई भी जो मोर्टर है, जो सीमेंटिंग एजेंट है, वो यूज नहीं किया गया है। स्टूडेंट 2018 के अंदर prelims का एग्जाम हुआ था और उसी prelims के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था। आप अगर कभी लखनऊ अगर आप विजिट किए हो तो लखनऊ के अंदर काफ़ी बड़े-बड़े गेट हैं, उसी के अंदर रूमी दरवाज़ा है, काफ़ी सारे ऐसा, अगर आप लखनऊ कभी विजिट किए हो या आप हिस्टोरिकली थोड़ा इंटरेस्टेड हो तो लखनऊ के बारे में जब भी आप क्लिक, जब भी आप गूगल करोगे तो आपको वो इमेज है वो दिखाई देंगी। तो वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया तो उसके अंदर स्टेटमेंट पूछ लिया गया था कि रूमी दरवाज़ा, रूमी दरवाज़ा जो बनाया गया है वो कम, क्या उसके अंदर कोई सीमेंट का एजेंट है वो यूज किया गया है, सीमेंटिंग एजेंट या नहीं। तो इस तरीके के स्टेटमेंट्स हैं जो आपको यूपीएससी के द्वारा पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे वडनगर से रिलेटेड जो तोरण है उसके अंदर कोई भी सीमेंटिंग एजेंट है वो नहीं यूज किया गया है, कंप्लीटली येलो सैंड स्टोन के वो बने हुए हैं, फोर्टिफाइड सिटी है और यहाँ पे जो बुद्धिस्ट कल्चर से रिलेटेड जो एक्टिविटी है वो हमको देखने को मिलती हैं। स्टूडेंट 2014 के समय में जो चाइनीज़ यहाँ पे सुप्रीमो हैं शी जिनपिंग वो विजिट किए थे जब इंडिया में। तो उन्होंने जब शी जिनपिंग जब विजिट किए तो वो बेसिकली यहाँ पे वडनगर को गए थे, वडनगर उनको वो विजिट किए थे। ऐसा बताया जाता है कि जो शी जिनपिंग हैं वो लिटिल बिट हिस्टोरिकल प्लेसेस से इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि आप देखिए कि जब सेकंड चाइना इंडो चाइना जो समिट है, इनफॉर्मल समिट ऑर्गेनाइज हुई, तो सेकंड चाइना जो इनफॉर्मल समिट जो ऑर्गेनाइज की गई थी वो ममल्लापुरम के अंदर ऑर्गेनाइज की गई थी। अब ममल्लापुरम कहाँ है ये आपको पता होना चाहिए। ममल्लापुरम बेसिकली तमिलनाडु के अंदर लोकेटेड है और जो पल्लवा डायनेस्टी हुआ करती थी उस समय का वो वहाँ पे जो टेम्पल आर्किटेक्चर या बुद्धिस्ट कल्चर से रिलेटेड हमको वहाँ देखने को मिलता है। और बताया जाता है कि जो चाइना के जो पुराने जो शहर हैं उनके साथ में ममल्लापुरम का जो ट्रेड रूट है, जो कनेक्टिविटी है वो हुआ करती थी। तो आप देखें कि डिप्लोमेसी के अंदर हर एक जो प्लेसेज जो चूज किए जाते हैं कि कहाँ पे जो समिट है वो ऑर्गेनाइज की जाएगी, उसके थ्रू क्या यहाँ पे मैसेज देने की कोशिश की जाएगी। तो इस तरीके से डिप्लोमेसी में काफ़ी सारे जो वर्क हैं वो इस तरीके से किए जाते हैं। आप भी अगर एग्ज़ाम को क्लियर करोगे तो आप में भी से भी कोई ना कोई जो है जो डिप्लोमेट बनेगा, कोई यहाँ पे आईएएस ऑफिसर बनेगा। और इसी तरीके के फ्यूचर में जो होने वाली जो समिट है टेन टू ट्वेल्व ईयर के बाद में जब आप हायर पोजीशन के ऊपर होगे, चाहे सेक्रेटरीट में या कहीं पे भी, तो इस तरीके के जब समिट्स आप ऑर्गेनाइज करवाओगे तो उसके अंदर आप काफ़ी सारा जो आपका ये नॉलेज है हिस्ट्री का उसको आप यूज करोगे अपनी बेसिकली अपने फील्ड का जो इम्प्लीमेंटेशन है उसके अंदर में। तो स्टूडेंट्स वडनगर बेसिकली मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट है गुजरात में, वहाँ लोकेटेड है। म्यूजियम ग्रांट स्कीम के थ्रू वहाँ पे म्यूजियम है उसको डेवलप किया गया है। इसी म्यूजियम ग्रांट स्कीम के थ्रू एक म्यूजियम है जो न्यू दिल्ली के अंदर प्रधानमंत्री संग्रहालय, मीन्स द हमारे जितने भी प्राइम मिनिस्टर रहे हैं अभी तक, उन प्राइम मिनिस्टर से रिलेटेड जो भी उनसे इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जो भी इम्पोर्टेंट उनसे रिलेटेड प्लेसेज हैं, उन सबको यहाँ पे लाइफ स्टाइल को शो करने की कोशिश की गई है प्रधानमंत्री संग्रहालय के अंदर में। ये भी म्यूजियम ग्रांट स्कीम के थ्रू म्यूजियम को बनाया गया। तो आपको बेसिकली पता होना चाहिए प्रधानमंत्री संग्रहालय के बारे में, वडनगर के अंदर जो म्यूजियम बन रहा है, और इसी स्कीम के थ्रू यहाँ बेसिकली हमारे यहाँ पे म्यूजियम्स को डिजिटलाइज करने की कोशिश की गई है। डिजिटल इनको बनाना है जिससे इसको कॉमन जो पब्लिक है उसके अंदर इसको पॉपुलराइज किया जा सके, इसको फेमस किया जा सके। तो ये हमारा म्यूजियम ग्रांट स्कीम के बारे में था, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का ये पार्ट है। सेकंड हम स्टूडेंट्स हम टॉपिक की अगर हम बात करें तो सेकंड टॉपिक है आचार्य जगदीश चंद्र बोस जी के बारे में। स्टूडेंट्स रिसेंटली आचार्य जगदीश जो जेसी बोस के नाम से जिनको जानते हैं, तो रिसेंटली उनकी 164 जो बर्थ एनिवर्सरी है वो सेलिब्रेट की गई। तो अब उनकी बर्थ एनिवर्सरी जब सेलिब्रेट की गई है तो इस समय में उनका जो काफ़ी सारे जो कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं उससे रिलेटेड एक कॉन्फ्रेंस है वो ऑर्गेनाइज की गई। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर एंड इसके अलावा और भी बहुत सारे जो डिपार्टमेंट हैं वो उसके पार्ट रहे हैं। तो उनके द्वारा जो एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है जो यहाँ पे ऑर्गेनाइज की गई, जेसी बोस एक सत्याग्रही साइंटिस्ट के रूप में उनको यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया गया है। अब आप देखिए कि इनको सत्याग्रही साइंटिस्ट बोला गया है। अब ये सत्याग्रही वर्ड क्यों यूज किया गया है ये आपको सबसे पहले पता होना चाहिए। सबसे पहले तो जेसी बोस के बारे में भी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, क्योंकि साइंस सेक्टर में हमारे कंट्री में जो साइंस का कॉलोनियल एरा के समय में जो साइंस का जो डेवलपमेंट हुआ उससे रिलेटेड काफ़ी सारी पर्सनैलिटीज़ हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छा वर्क किया उस समय में साइंस सेक्टर से रिलेटेड। तो उन्हीं में एक पर्सनैलिटी हैं आचार्य जगदीश चंद्र बोस। उन्होंने अगर हम बात करें फिजिसिस्ट हैं, फिजिक्स, फिजियोलॉजिस्ट हैं, फिजिसिस्ट हैं, इन सब सेक्टर्स के इन्होंने इन अंदर इन्होंने या वायरलेस टेक्नोलॉजी है उसके अंदर इन्होंने काफ़ी अच्छा वर्क किया है। आचार्य जगदीश चंद्र बोस को यहाँ पे सत्याग्रही जो बोला गया है उसके बिहाइंड में रीजन ये है स्टूडेंट्स कि जब आचार्य जगदीश चंद्र बोस जी जब अपनी एजुकेशन कंप्लीट करके इंडिया में आते हैं और कोल कैलकाटा यूनिवर्सिटी के अंदर ये यहाँ पे बेसिकली फिजिक्स डिपार्टमेंट के अंदर जो प्रोफेसर हैं वो अपॉइंट किए जाते हैं, तो उस समय में इन्होंने देखा कि कैसे जो जो ब्रिटिश प्रोफेसर वहाँ पे अपॉइंट किए गए थे उनको जो पेमेंट मिला करता था उसका टू बाई थर्ड जो हिस्सा है वो इंडियंस को यहाँ पे पेमेंट किया जाता था। मतलब कि इक्वल पे गैप यहाँ पे इक्वल पेमेंट नहीं होता था, पेमेंट के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन है वो हमको देखने को मिलता था। तो स्टूडेंट्स इस पेमेंट के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको देखते हुए आचार्य जेसी बोस ने उस समय में यहाँ पे प्रोटेस्ट करते हैं। उन्होंने पेमेंट यहाँ पे रिसीव नहीं किया काफ़ी समय तक। तो उनके इस प्रोटेस्ट को देखते हुए जो ब्रिटिश अथॉरिटी जो उस समय में रूल किया करती थी उनके द्वारा बाद में जो पेमेंट है वो इक्वल दिया, इक्वल पे किया गया। जो इंग्लिश प्रोफेसर उस समय में वर्क किया करते थे और आचार्य जेसी बोस को जो इक्वल पेमेंट है वो यहाँ पे दिया गया। तो इस वजह से इनको एक सत्याग्रही साइंटिस्ट के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया है। स्टूडेंट्स हमारे आचार्य जेसी बोस वायरलेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड रहे हैं पर्सनैलिटी। इन्होंने वायरलेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो वर्क हैं वो कंटिन्यू करते रहे। 1895 के समय में इन्होंने वायरलेस टेक्नोलॉजी को जो डेवलप किया था कि वायरलेस टेक्नोलॉजी को यहाँ पे जो टेली कम्युनिकेशन है उसके अंदर यूज किया जा सकता है, तो इन्होंने अपना जो वर्क है उसको डेमोस्ट्रेट किया जो उस समय में बंगाल के जो गवर्नर हुआ करते थे उनको। बट इनका जो टेक्नोलॉजी जिसको डेमोस्ट्रेट किया उसको बेसिकली बंगाल के गवर्नर के द्वारा जो वर्ल्ड के जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट हैं, जो साइंस बैकग्राउंड से रिलेटेड जो सोसाइटीज़ होती हैं, जो यहाँ पे रिसर्च पेपर चलते हैं, उसके अंदर उसको पब्लिश नहीं करवाया गया, उसके अंदर उसको फेमस नहीं बताया नहीं गया।
इसी टेक्नोलॉजी के ऊपर में जो वायरलेस टेक्नोलॉजी है इसी के ऊपर उस समय में एक इटली के एक साइंटिस्ट हैं, डॉक्टर जी मार्कोनी। जी मार्कोनी उस समय में वर्क कर रहे थे। इन्होंने अपनी टेक्नोलॉजी बाद में वर्ल्ड के जो डिफरेंट डिफरेंट रिसर्च पेपर हैं उनके अंदर अपनी टेक्नोलॉजी को पब्लिश करवाया और 1909 के समय में डॉक्टर जी मार्कोनी को बेसिकली जो नोबल प्राइज है फिजिक्स सेक्टर के अंदर में वो वायरलेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड उनको दिया गया। अब बेसिकली स्टूडेंट्स ये वाय, जो वायरलेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो, जो नोबल प्राइज़ दिया गया है ये आचार्य जेसी बोस को भी दिया जा सकता था। इसी से रिलेटेड जितने भी हमारे इश्यू हैं, लास्ट ईयर जब इंडियन साइंस कांग्रेस की मीटिंग हुई थी, 107 जो इंडियन साइंस कांग्रेस की जो मीटिंग हुई उसके अंदर हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि बेसिकली कॉलोनियल एरा के समय में हमारे काफ़ी सारे जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने काफ़ी सारा वर्क किया, बट कॉलोनियल अथॉरिटीज़ के द्वारा उनको बेसिकली पब्लिश नहीं करवाया गया, वर्ल्ड के अंदर उनको रिकॉग्नाइज नहीं करवाया गया उनका जो वर्क है उसको, और कंटिन्यू कॉलोनियल अथॉरिटीज़ के द्वारा ये शो करने की कोशिश की गई हमारे जो यंग उस समय चिल्ड्रंस हुआ करते थे उनको कि जो ब्रिटिश अथॉरिटी हैं वो सुपीरियर हैं, Indians are the inferior race than the British. तो यहाँ पे इस तरीके से शो करने की कोशिश की गई, क्योंकि आप देखिए कि हर एक सेक्टर का जो इन्वेंशन किसके द्वारा किया गया वो यहाँ पे जो पब्लिश किया जाता है वो यहाँ पे आपको जो वेस्टर्न कंट्रीज या अगर हम बात करें जो ब्रिटिश अथॉरिटीज़ हैं उनसे देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से जो इंडियंस का जो कंट्रीब्यूशन है उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है। इंडियन साइंस कांग्रेस की अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, 1914 के समय में ये साइंस कांग्रेस है वो स्टार्ट हुई है। अभी रिसेंटली भी इसकी 108 जो मीटिंग है वो भी ऑर्गेनाइज की गई है, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। साइंस कांग्रेस के अंदर बेसिकली यहाँ पे साइंटिफिक हमारे कम्युनिटी से रिलेटेड जो चिल्ड्रन हैं, जो वुमेन हैं, जो साइंटिस्ट हैं, उन सबको यहाँ पे इनवाइट किया जाता है। साइंस सेक्टर से रिलेटेड बात की जाती हैं, तो आपको पता होना चाहिए। इसमें एक चिल्ड्रंस की भी साइंस कांग्रेस है वो ऑर्गेनाइज की जाती है कंट्री में। हम जो चिल्ड्रंस हैं उनको साइंटिफिक सेक्टर के अंदर जो इंटरेस्ट है वो डेवलप हो सके उस सेक्टर से रिलेटेड। अब अगर हम बात करें आचार्य जेसी बोस के द्वारा, तो आप देखिए कि यहाँ पे जब कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की गई तो बच्चों को जो स्टूडेंट्स हैं उनको इनवाइट किया गया। तो स्टूडेंट्स ये नाइट स्काई वॉच है, इस तरीके के जो टेलीस्कोप हैं इनके थ्रू जो इनके द्वारा डेवलप किए गए थे उसके अंदर बच्चों को काफ़ी सारा जो इंटरेस्ट है वो देखने को मिला। प्लांट्स के अंदर भी जो सेम फीलिंग होती हैं, अगर उनको कट किया जाता है तो सेम फीलिंग देखने को मिलती हैं जो बेसिकली एक ह्यूमन बीइंग के अंदर होती हैं। ये जो कॉन्सेप्ट है ये भी आचार्य जेसी बोस जी के द्वारा दिया गया। इनके द्वारा बेसिकली अगर हम स्टूडेंट्स बात करें कि जो प्लांट की जो ग्रोथ होती है उससे रिलेटेड जो क्रेस्कोग्राफ है उसको यहाँ पे इन्वेंट किया गया था आचार्य जेसी बोस जी के द्वारा। Electrical signal without the wire के रूप में जो टेक्नोलॉजी है, रेडियो टेक्नोलॉजी, उसके ऊपर इन्होंने वर्क किया है।
प्लांट के अंदर इन्होंने बेसिकली बताया कि प्लांट के अंदर कोई भी जो नर्वस सिस्टम है वो नहीं होता है, प्लांट किस तरीके से वर्क करते हैं उसके बारे में जेसी बोस जी ने बताया। इन्होंने बोस रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसको यहाँ पे इस्टेब्लिश किया और इनको जो फादर ऑफ रेडियो साइंस के रूप में यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया जाता है। बोस रिसर्च इंस्टीट्यूट इन्होंने बेसिकली 1917 के समय में इस्टेब्लिश किया था। प्रेजेंट समय में वो हमारी कंट्री का काफ़ी एक इम्पोर्टेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट के रूप में है स्टूडेंट्स, ये आपको पता होना चाहिए। आचार्य जेसी बोस जी के द्वारा एक साइंस फिक्शनल है उसको भी यहाँ पे लिखा गया। देखिए कि आप देखिए कि हमारे जो पर्स, आ, जो हमारे कॉलोनियल एरा के समय में या हमारी जो पुरानी पर्सनैलिटीज़ हैं वो कितने multi dimensional multi dimensional personality हुआ करते थे। ये राइटिंग भी करते थे, फिजिक्स सेक्टर से भी रिलेटेड हैं, फिज प्लांट सेक्टर से रिलेटेड भी इन्होंने वर्क किया है। तो इन्होंने बेसिकली एक साइंस फिक्शनल है जो बंगाली साइंस फिक्शनल को 1896 के अंदर इन्होंने लिखा है, जिसको बंगाली नीरू नीरू दसेर के नाम से जानते हैं, बंगाली नीरू दसेर कहानी। तो जिसके अंदर उन्होंने साइंस फिक्शनल की बातें की हैं वो इनकी कंट्रीब्यूशन को दिखाता है। तो स्टूडेंट्स ये आचार्य जेसी बोस जी के बारे में कुछ बातें थी जिसके बारे में हमने यहाँ पे अंडरस्टैंड करने की कोशिश की। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। नेक्स्ट टॉपिक है बेसिकली कन्हेरी केव्स के बारे में। स्टूडेंट्स यहाँ पे एक मिनट का मैं ब्रेक लेता हूँ। स्टूडेंट्स अगर नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, नेक्स्ट टॉपिक है कन्हेरी केव्स के बारे में। तो कन्हेरी केव्स की अगर हम बात करें, अभी रिसेंटली जो जी ट्वेंटी का एक डेलीगेशन है वो कन्हेरी केव्स के अंदर विजिट किया है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा वहाँ पे विजिट किया गया है। स्टूडेंट्स आपको पता होगा कि जी ट्वेंटी की जो नेक्स्ट समिट है वो इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइज होने वाली है। तो इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइज होने की वजह से जो डिफरेंट डिफरेंट जो सेक्टर्स होते हैं, टूरिज्म से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड, ये आपको अलग अलग सेक्टर्स की जो समिट है वो देखने को मिलेंगी आने वाले कंप्लीट वन ईयर के अंदर में। तो जी ट्वेंटी के इस समिट के दौरान जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा एक यहाँ पे जो डेलीगेशन को विजिट करवाया गया, कन्हेरी केव्स हैं जो एलिफेंटा केव्स हैं वहाँ पे। तो कन्हेरी केव्स बेसिकली मुंबई के अंदर लोकेटेड हैं और बुद्धिज्म का एक इम्पोर्टेंट सेंटर के रूप में यहाँ पे वर्क करती हैं। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कन्हेरी केव्स की, तो फर्स्ट सेंचुरी के आसपास इन कन्हेरी केव्स को यहाँ पे बिल्ड किया गया और एक इम्पोर्टेंट बुद्धिस्ट सेटलमेंट को ये शो करती हैं ये कन्हेरी केव्स हैं जो। अगर हम बात करें कि जो बुद्धिस्ट का यहाँ पे जो लर्निंग सेंटर हुआ करता था वेस्टर्न रीजन में, जो कोंकण रीजन है, कोंकण सेक्टर में जो यहाँ पे बुद्धिस्ट के एक इम्पोर्टेंट सेक्टर के रूप में ये यहाँ पे इस्टेब्लिश हुई हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा इनको प्रोटेक्ट किया गया है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कन्हेरी केव्स की, तो सोपारा है, सोपारा बेसिकली मुंबई के अंदर ही लोकेटेड एक एरिया है। कल्याण है, नासिक है, ऐसे जो बुद्धिस्ट जो एरा है, जो बुद्धिज्म का जब हाईएस्ट पीक हुआ करता था, तो उस समय के ये जो सेक्टर्स हैं उनके साथ में वेल कनेक्टिविटी हुआ करती थी कन्हेरी केव्स की, जो उस समय के जो ट्रेड सेंटर हुआ करते थे। कन्हेरीज की अगर हम बात करें, कन्हेरी केव्स के अंदर बेसिकली बताया जाता है कि केव्स का जो डेवलपमेंट है वो तो हमको जो फर्स्ट सेंचुरी का जो समय है उस समय को देखने को मिलता है, बट ऐसा बताया जाता है कि कन्हेरी केव्स के अंदर में बेसिकली एक यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, जो मौर्यंस और जो कुषाण का जो पीरियड है उस समय में वहाँ पे एक लर्निंग सेंटर के रूप में जो कन्हेरी केव्स है उसको शो किया गया है। स्टूडेंट्स, आपको कन्हेरी केव्स के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। इसके अलावा अगर हम बात करें जी ट्वेंटी की, तो जी ट्वेंटी की जो नेक्स्ट मीटिंग है वो इंडिया के अंदर होने वाली है और इंडिया यहाँ पे बेसिकली इस मीटिंग के अंदर जो वासुदेव कुटुंबकम का जो कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर बेसिकली इंडिया के द्वारा उसको शो करने की कोशिश की गई है। यहाँ पे वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर के जो कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर इंडिया यहाँ पे बेसिकली जी ट्वेंटी के अंदर वर्क कर रहा है और उसके अंदर हमारा जो कल्चरल सिग्निफिकेंस है उस सबको शो करने की कोशिश की गई है इंडिया के द्वारा। स्टूडेंट्स, ये आप देखिए कि कन्हेरी केव्स हैं जिनको यहाँ पे शो किया गया है। ये जो डेलीगेशन है वो विजिट किए हैं कन्हेरी केव्स के अंदर में। अब आपको केव्स के बारे में पता होना चाहिए कि बुद्धिज्म के अंदर जो केव्स का जो हिस्ट्री है या केव्स की जो इम्पोर्टेंस है वो क्या है। स्टूडेंट्स, हमें पता है कि जो बुद्धिस्ट के जो मॉन्क्स हुआ करते थे वो यहाँ पे एक जगह से दूसरी जगह वो ट्रैवल किया करते थे। तो हमको देखने को मिलता है कि एक समय आता है जिसको हम बारिश का समय बोलते हैं। तो बारिश के समय में बेसिकली जो बुद्धिस्ट जो मॉन्क हैं उनके लिए जो ट्रैवल करना काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता था, वो ट्रैवल नहीं कर पाते थे। तो स्टूडेंट्स, उस समय के जो राजा लोग हैं जिनके द्वारा बुद्धिज़्म को पैट्रोनाइज किया गया, उनके द्वारा इनिशियल फेज में कुछ टेम्परेरी जो आर्किटेक्चर हैं, टेम्परेरी कुछ सेटलमेंट्स हैं उनको क्रिएट किया गया, जिससे बेसिकली बुद्धिस्ट मोंक वहाँ पे आराम कर सकें। तो इन्हीं के अंदर हमको देखने को मिलता है कि बाद में जो केव्स हैं, जो केव्स हैं वो यहाँ पे एक परमानेंट सेटलमेंट के रूप में उभरते हैं और यहाँ पे केव्स को यहाँ पे डिवाइड किया गया है चैत्या एंड विहारा। चैत्या एंड विहारा। विहारा आपको देखने को मिलेंगी कि ऐसी वो केव्स हैं जिनके अंदर बेसिकली जो बुद्धिस्ट मोंक हैं वो आराम करते थे, जो उनकी जो डेली लाइफ एक्टिविटी से रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ हैं वो उनके द्वारा की जाती थी। चैत्याज ऐसे हैं जो वर्शिप के लिए या भगवान को जो याद करने के लिए, जो योगा के लिए या डेडिकेशन के लिए जिनको यूज किया जाता है वो चैत्याज होते हैं। विहारा वैसे होते हैं जो रेस्टिंग हाउस होते हैं, रेस्ट करने के लिए जिनको यूज किया जाता है। तो ये बेसिकली स्टूडेंट्स केव्स को इस तरीके से डिवाइड किया गया है। ये कन्हेरी केव्स के बारे में था कि बुद्धिस्ट का एक लर्निंग सेंटर हुआ करता था। वहाँ पे कन्हेरी केव्स के अंदर आपको देखने को मिलता है कि कैसे उस समय के जो ट्रेड सेंटर हुआ करते थे, जो इम्पोर्टेंट बुद्धिस्ट सेंटर हुआ करते थे, उनके साथ में इनकी जो कनेक्टिविटी है वो किस तरीके से है, उसके बारे में आपको कन्हेरी केव्स के अंदर देखने को मिलता है।
स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक है वीर बाल दिवस के बारे में। वीर बाल दिवस जो लास्ट ईयर 9 जनवरी का जो समय था, उस समय में हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पे डिक्लेयर किया था कि जो 26 दिसंबर है उसको वीर बाल दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा। वीर बाल दिवस के रूप में अब उनको क्यों सेलिब्रेट किया जाएगा उसके बारे में अगर हम बात करें, वीर बाल दिवस बेसिकली जो टेंथ सिख गुरु हैं गुरु गोविंद सिंह, उनके जो दो बेटे हैं जिन्होंने बेसिकली उस समय में जो मुग़ल हुकूमत हुआ करती थी उसका जो यहाँ पे ऑर्डर था कि आप अपना जो रिलीजन है उसको यहाँ पे छोड़ दीजिए और आप इस्लाम को एक्सेप्ट कीजिए, तो उन्होंने उस जो ऑर्डर है उसको यहाँ पे रेजिस्ट किया, अपना जो सेक्रीफाइस और वेलोर है वो उन्होंने शो किया और इनको जो अलाइव है, जिंदा है, वो दीवार के अंदर चिनवा दिया गया था उस समय में मुग़ल हुकूमत के जो वहाँ पे वजीर हुआ करते थे उनके द्वारा। स्टूडेंट्स, वीर बाल दिवस गुरु गोविंद सिंह के दो छोटे जो, जो शहजादे थे, बेसिकली साहिबजादे बाबा जोरावर सिंह और साहिबजादे बाबा फतेह सिंह, उन्हीं की याद में मनाया जाता है। वीर बाल दिवस जी, वीर बाल दिवस के द्वारा जो सिख हिस्ट्री है, जो बेसिकली सिखिज्म से रिलेटेड जो हिस्ट्री है, इसको ऑल ओवर द इंडिया सभी लोग इसको रिनाउंस कर सकें, इसको जान सके, उसके लिए इसको वीर बाल दिवस के रूप में हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके द्वारा इसका नाम है वो चेंज किया गया है। साहिबजादा शहीदी दिवस के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। पंजाब के अंदर में साहिबजादा शहीदी दिवस के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता था अभी तक, बट हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इसका जो नाम है वो किया गया है वीर बाल दिवस के रूप में। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें वीर बाल दिवस की, तो हमको देखने को मिलता है कि जो गुरु गोविंद सिंह हैं, जो टेंथ सिख गुरु हैं, उनके द्वारा जो खालसा है वो इस्टेब्लिश किया गया। सिखिज्म को रीयूनाइटेड करने के लिए, रीऑर्गेनाइज उनकी आर्मी को करने के लिए या मॉडर्नाइज करने के लिए इनके द्वारा जो काफ़ी सारे जो एफर्ट्स हैं वो लगाए गए हैं। टेंथ सिख गुरु यहाँ पे बेसिकली 1904, 1704 के समय में यहाँ पे अगर हम बात करें कि एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे ये चले जाते हैं और बैटल ऑफ चमकौर वहाँ आनंदपुर साहिब ये विजिट करते हैं। आनंदपुर साहिब विजिट करने के द्वारा इनके द्वारा आनंदपुर साहिब को जो कैप्चर किया जाता है, तो उस समय में स्टूडेंट्स हमको देखने को मिलता है जो हिली किंग्स हैं, जो हिली एरिया है प्रेजेंटली जो हिमाचल प्रदेश के जो किंग्स हैं, वो उस समय में जो मुग़ल हुकूमत जो हुआ करती थी, मुग़ल हुकूमत को अपना जो संदेश भिजवाते हैं और इनको बेसिकली आनंदपुर साहिब से यहाँ पे निकलवाते हैं कि आप आनंदपुर साहिब छोड़ के जाइए। एक नेगोशिएशन यहाँ पे होता है कि आप आनंदपुर साहिब से जब चले जाओगे तो बेसिकली यहाँ पे जो टेरिटरी से रिलेटेड ये कन्फ्लिक्ट था, जैसे ही जो गुरु गोविंद सिंह है वो आनंदपुर साहिब से निकलते हैं, इनके ऊपर अटैक किया जाता है और इसके अंदर इनके जो जो बड़े जो साहिबजादे थे, यंगर जो इनके जो सन हुआ करते थे, उनकी यहाँ पे डेथ हो जाती है और अपनी फैमिली से यहाँ पे ये सेपरेट हो जाते हैं गुरु गोविंद सिंह। स्टूडेंट्स, इसके बाद में बैटल ऑफ चमकौर हमको देखने को मिलती है और इनके सेपरेट होने के बाद में जो माता गुजरी देवी हैं, जो माता गुजरी हैं, जो बेसिकली गुरु गोविंद सिंह की माँ हैं। गुरु गोविंद सिंह की माँ और इनके जो छोटे साहिबजादे हैं, साहिबजादे जोरावर सिंह और साहिबजादे फतेह सिंह, इनको बेसिकली यहाँ पे साहिबजादे जोरावर सिंह और फतेह सिंह को बेसिकली कैप्चर कर लिया जाता है। इन्हीं के एक सर्वेंट के द्वारा यहाँ पे जो बेट्रियार्ड किया जाता है, इनके साथ धोखा दिया जाता है। वजीर खान के द्वारा एक ऑफ़र इनको, इनके जो सन्स हैं उनको प्रोवाइड किया जाता है और वो उनको बेसिकली ऑफ़र को रिजेक्ट करते हैं, तो उनको अलाइव जो जिंदा है वो दीवार के अंदर चिन दिया जाता है। बेसिकली स्टूडेंट्स उसके बाद में गुरु गोविंद सिंह की भी जो डेथ है वो हो जाती है 1706 के समय में, और ये टेंथ सिख गुरु थे। इनके बाद में जो गुरुशिप है उसको यहाँ बेसिकली गुरुशिप को स्टॉप किया गया और गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर उसको यहाँ पे रखा गया है। तो लिविंग गुरु के रूप में गुरु ग्रंथ साहिब को माना जाता है प्रेजेंटली। स्टूडेंट्स औरंगजेब 1707 के समय में औरंगजेब की भी डेथ होती है और औरंगजेब की डेथ होने के साथ ही हमको देखने को मिलता है कि जो मुग़ल जो एम्पायर हुआ करता था वो यहाँ पे डिक्लाइन फेज के अंदर आता है, क्योंकि जैसे ही औरंगज़ेब की डेथ होती है उसके बाद में हमको देखने को मिलता है कि कैसे औरंगज़ेब की डेथ के बाद में जो यहाँ पे जितने भी उनके सक्सेसर हुआ करते थे उनके अंदर बेसिकली वो जो क्वालिटी है, जो एक एक राजा की जो क्वालिटी होनी चाहिए, जो रूल करने के लिए जो क्वालिटी होनी चाहिए वो नहीं थी। इनके जो सक्सेसर हैं वो आपस में ही लड़ते रहे। तो औरंगज़ेब की डेथ के बाद में जब मुग़ल एम्पायर यहाँ पे कमज़ोर होता है तो बेसिकली जो बंदा बहादुर हैं, बंदा बैरागी हैं, वो यहाँ पे जो आनंदपुर साहिब है उसको कैप्चर करते हैं और जो वजीर खान है उनको एक बैटल ऑफ छापर सीरी है, छापर सीरी एक जगह है चंडीगढ़ के पास में, वहाँ पे वजीर खान की जो मार दिया जाता है बंदा बहादुर बंदा बैरागी के द्वारा। तो ये बेसिकली इनका जो सेक्रीफाइस है, जो गुरु गोविंद सिंह के जो बच्चे हैं उनका जो सेक्रीफाइस है उसको रिकॉग्नाइज करने के लिए जो वीर बाल दिवस है उसको सेलिब्रेट किया गया है हमारे प्राइम मिनिस्टर, हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके द्वारा। इस डे को साहिबजादा शहीदी दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता था। पंजाब के अंदर कंटिन्यू काफ़ी समय से इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है कंटिन्यू। अभी इसका जो नाम है वो चेंज किया गया है वीर बाल दिवस, जो सेक्रीफाइस और वेलोर को शो करने की कोशिश की गई है कि इतनी छोटी एज के अंदर में कैसे साहिबजादा जोरावर सिंह और साहिबजादा फतेह सिंह ने अपना जो सेक्रीफाइस है वो देना यहाँ पे मंजूर किया, बट उन्होंने अपना जो रिलीजन है उसको चेंज नहीं किया। तो स्टूडेंट्स ये बेसिकली वीर बाल दिवस के बारे में था। आपको पता होना चाहिए कि जब गुरु गोविंद सिंह उस समय में वहाँ पे रूल पे हुआ करते थे, गुरु गोविंद सिंह जब पावर में थे या गुरु गुरु गोविंद सिंह का जो टाइम पीरियड है उस समय में औरंगजेब रूल किया करते थे। इवन जो नाइन्थ गुरु हैं गुरु तेग बहादुर जी, जो गुरु तेग बहादुर जी का जो टाइम है उस समय में भी औरंगजेब ही रूल किया करते थे दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर जो पावर के अंदर थे औरंगजेब। स्टूडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक है प्रसाद स्कीम के बारे में। प्रसाद स्कीम बेसिकली हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है उसकी एक स्कीम है प्रसाद स्कीम, जिसके थ्रू यहाँ पे हमारा एक मिशन है कि पिलग्रिमेज जो साइट हैं उनका रेजुनिवेशन करना है, जो स्पिरिचुअल हेरिटेज ऑगमेंटेशन ड्राइव करना है। यहाँ पे बेसिकली हमारी जो पिलग्रिमेज सेक्टर से रिलेटेड जो साइट्स हैं उनको यहाँ पे डेवलप करना यहाँ पे मेन टारगेट है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म का। स्टूडेंट्स इसी के थ्रू आपको जो काफ़ी सारी जो टूरिस्ट सर्किल्स हैं वो आपको देखने को मिलती हैं। प्रसाद स्कीम का ही एक पार्ट है, उसके रूप में काफ़ी जो टूरिस्ट सर्किल्स हैं वो डेवलप की गई है हमारी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा। तो अभी रिसेंटली हमारे जो प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, अभी रिसेंटली यहाँ पे ये विजिट की हैं प्रसाद स्कीम के लिए। दो कुछ ऐसे एरिया हैं जिसमें फर्स्ट है जो भद्राचलम ग्रुप ऑफ टेम्पल्स है, वहाँ पे ये विजिट की हैं और जो प्रसाद स्कीम का जो स्टोन है वो उन्होंने बेसिकली वहाँ पे लेट डाउन किया है। सेकंड वो विजिट किए हैं जो रमप्पा टेम्पल है, जो काकातियाज के द्वारा जिसको रमप्पा टेम्पल को जो बनाया गया था, जिसको रुद्रेश्वरा टेम्पल के रूप में भी जाना जाता है, वहाँ पे ये विजिट किए हैं। और इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें समक्का समक्का सरलम्मा जो जगह है, जो एक बेसिकली एक ट्राइबल्स का कुंभ मेला जिसको बोला जाता है, वहाँ पे जो हमारी प्रेसिडेंट हैं वो विजिट की हैं। इस वजह से ये जो तीन टॉपिक हैं वो न्यूज़ के अंदर में हैं। रुद्रेश्वर अगर हम बात करें रमप्पा टेम्पल की, तो Ramappa temple basically students UNESCO heritage site का जो उसको स्टेटस 2021 के अंदर मिला है, इस वजह से भी वो न्यूज़ के अंदर है। वीर बाल दिवस, रमप्पा टेम्पल, इन सब के बारे में हमने सेपरेट वीडियो के अंदर भी इनको कवर किया है, तो आप वहां पे भी जाके इनको देख सकते हो। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रसाद स्कीम की। तो students Prasad scheme ministry of tourism की स्कीम है। 2014-15 के शुरू इसको स्टार्ट किया गया था। इसका मेन एम ये था कि हमारी जो टूरिज्म से रिलेटेड जो पिलग्रिमेज और हेरिटेज साइट्स हैं उनको यहाँ पे इंटीग्रेट करना है, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करना है। स्टूडेंट्स ये कम्प्लीटली 100% हमारी गवर्नमेंट के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड हैं जो प्रसाद स्कीम है वो। अब हम यहाँ पे बात करते हैं टेम्पल ऑफ भद्राचलम के बारे में। स्टूडेंट्स टेम्पल ऑफ भद्राचलम के बारे में अगर हम बात करें तो ये बेसिकली श्री सीता रामचंद्र स्वामी देवस्थानम नाम का एक टेम्पल है जो साढ़े तीन सौ साल से भी पुराना वहाँ पे बसा हुआ है। बेसिकली अगर हम बात करें भगवान राम से रिलेटेड ये टेम्पल है जो वहाँ पे जो डेवलप किया गया था उस समय में वहाँ पे बेसिकली भक्त राम दासू नाम से एक व्यक्ति हुआ करते थे, जो बाद में सेंट के नाम से भी उनको जाना गया है। कंचारलू गोपन्ना नाम का जो सेंट है या गोपन्ना नाम का जो सेंट के रूप से उनको जाना जाता है, जो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का जो रीजन है वहाँ पे।
स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें गोपन्ना की, गोपन्ना बेसिकली एक रेवेन्यू ऑफिसर हुआ करते थे जो सुल्तान ऑफ गोलकोंडा हैं उनके अंडर में। सुल्तान ऑफ गोलकोंडा के अंदर में वो रेवेन्यू ऑफिसर हुआ करते थे। उनके द्वारा जो भद्राचलम के जो टेम्पल हैं, जिसके अंदर सीता रामचंद्र स्वामी जो टेम्पल है, इसका यहाँ पे डेवलपमेंट किया गया। इसका डेवलपमेंट करने के बाद में जो गोपन्ना है उनको बेसिकली गोलकोंडा के जो सुल्तान हैं उनके द्वारा यहाँ पे जेल में डाल दिया जाता है कि आप फंड्स के बीच में आपने कोई ना कोई यहाँ पे जो करप्शन है वो किया है और आपने जो टेम्पल का जो कंस्ट्रक्शन किया है उसके बारे में। अब अगर हम बात करें टेम्पल की, तो जो भद्राचलम के जो सीता रामचंद्र स्वामी जो टेम्पल हैं ये भगवान राम से रिलेटेड हैं कि भगवान राम का जो बेसिकली जो एक्साइल का जो समय हुआ करता था, जो 14 ईयर का जो उनका वनवास का समय था, उसकी थीम के ऊपर ये बेस है कि भगवान राम ने जो अपना एक्साइल का जो समय है वो यहीं पे निकाला है। यहाँ पे पास में कुछ विलेज है, पर्णशाला नाम से, पर्णशाला नाम से जो विलेज है वहाँ पे भगवान राम ने कुछ समय वहाँ पे विजिट किए हैं। जो डांडकरण्य फॉरेस्ट है वो भी बेसिकली भद्राचलम फॉरेस्ट, भद्राचलम जो टेम्पल है उन्हीं का एक पार्ट है। तो ये आपको बेसिकली भद्राचलम टेम्पल के बारे में पता होना चाहिए। सतर जो एटीन सेंचुरी है उसके आसपास इसको डेवलप किया गया है। गोलकोंडा के जो सुल्तान हैं उन्हीं के एक रेवेन्यू ऑफिसर हुआ करते थे, उनके द्वारा इनको डेवलप किया गया है। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें जो भद्राचलम है, यहाँ पे जो इसको क्या बोला जाता है, अगर हम उसके एक निकनेम की बात करें तो इसको दक्षिण अयोध्या के रूप से भी जाना जाता है। और ये भद्राचलम के जो टेम्पल हैं वो गोदावरी नदी जो है, जो गोदावरी नदी है उसके यहाँ पे सिचुएटेड हैं, उसके बैंक के ऊपर, उसके किनारे के ऊपर ये सिचुएटेड हैं। स्टूडेंट्स, इनको दक्षिण अयोध्या के रूप से भी जाना जाता है। माहोली ग्रुप ऑफ टेम्पल जो सतारा के अंदर लोकेटेड है उनको दक्षिण काशी के रूप से जाना जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स, इसके अलावा अगर हम बात करें रमप्पा टेम्पल की, जिसको रुद्रेश्वरा टेम्पल के रूप से भी जाना जाता है, काकतिया नाम की जो डायनेस्टी हुआ करती थी, जिनकी जो कैपिटल थी वो वारंगल नाम की जो सिटी है वो हुआ करती थी। तो काकतियाज के एक रूलर थे गणपति देवा, उन्हीं के बेसिकली एक मिनिस्टर होते हैं, उनके द्वारा इस जो टेम्पल है उसको कंस्ट्रक्ट किया गया है। रुद्रेश्वरा या रमप्पा टेम्पल की अगर हम बात करें तो इसके जो आर्किटेक्ट थे जिन्होंने इसको बनाया था उनके नाम से इस टेम्पल का नाम रखा गया है। तो वह पहली बार कोई ऐसा टेम्पल है जिसके आर्किटेक्ट की वजह से इसका जो नाम है वो रखा गया है। अगर हम बात करें काकतीय डायनेस्टी की तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डायनेस्टी है, जिस डायनेस्टी के समय में जो एग्रीकल्चर है काफ़ी प्रोस्परस हुआ करती थी। काकतीयाज के समय में अगर हम बात करें जो कॉमन पब्लिक है काफ़ी प्रोस्परस हुआ करती थी। ऐसा बेसिकली उस समय के जो वेनेटियन ट्रैवलर हैं, जो वेनेटियन ट्रैवलर हैं मार्को पोलो। मार्को पोलो ने बताया है कि किस तरीके से काकतियाज की जो एग्रीकल्चर है वो प्रोस्परस थी, जो लोग वहाँ पे काफ़ी खुशहाल हुआ करते थे। इसके अलावा मोटूपल्ली नाम का उनके यहाँ पे एक पोर्ट भी हुआ करता था काकतिया डायनेस्टी में। और इसी काकतिया डायनेस्टी की एक रानी है, रानी रुद्रमा देवी, उनके द्वारा भी रूल किया गया है। रानी रुद्रमा देवी के द्वारा काकतिया डायनेस्टी के समय में रूल किया गया है। तो वुमेन है रानी, तो आपको इस तरीके से पता होना चाहिए कि वुमेन रूलर्स के द्वारा भी रूल किया गया है, क्वीन के द्वारा भी रूल किया गया है। उससे पहले दिल्ली सल्तनत में जो रजिया सुल्तान हैं, रजिया सुल्तान 1236 से लेकर 1240 का जो समय है उस समय में उन्होंने रूल किया था। तो ये स्टूडेंट्स बेसिकली काकतियाज के बारे में है। ये अगर हम बात करें रुद्रेश्वरा टेम्पल की या रमप्पा टेम्पल की, तो इसको bright star in the galaxy of the middle temples of the Deccan के रूप से भी जाना जाता है कि यहाँ पे जो ट्रैवलर हैं उन्होंने ब्राइटेस्ट स्टार के रूप में इसको रिकॉग्नाइज किया गया है। और 2021 में स्टूडेंट्स इसी ही रमप्पा टेम्पल को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट है उसके अंदर में शामिल किया गया है। अगर हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक की, नेक्स्ट टॉपिक है स्टूडेंट समक्का सरलम्मा के बारे में। समक्का सरलम्मा बेसिकली एक ट्राइबल्स का कुंभ मेला है जिसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो यहाँ पे भी हमारी जो प्रेसिडेंट हैं वो विजिट की हैं। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें समक्का सरलम्मा की, तो ये ट्राइबल्स का सबसे बड़ा फेयर है जिसके अंदर जो ट्राइबल्स हैं, जिसको समक्का सरलम्मा का जतारा है, जतारा मीन्स द फेयर होता है स्टूडेंट्स, तो इसको ट्राइबल्स का सबसे बड़ा फेयर माना जाता है। और यहाँ पे बेसिकली कोया नाम की जो ट्राइब है वो मेजरली यहाँ पे इस फेस्टिवल के अंदर में जो कंट्रीब्यूट करती है। स्टूडेंट्स इसको ट्राइबल्स का फेयर माना गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें समक्का सरलम्मा की, तो समक्का सरलम्मा को जो स्टेट फेस्टिवल है वो जो आंध्र प्रदेश की जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा स्टेट फेस्टिवल के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया है 1998 में। ट्राइबल्स के कुंभ मेला के रूप में भी इसको जाना जाता है, क्योंकि आप देखिए कि जो कुंभ मेला है हमारे जो चार जगह हैं जहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जाता है, ट्राइबल लोगों के लिए ये कुंभ मेला, इसको कुंभ मेला के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स इस जो समक्का सरलम्मा का नाम का जो फेस्टिवल है, इस फेस्टिवल के अंदर छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र, कर्नाटका, झारखंड, इन सभी एरियाज की जो ट्राइबल कम्युनिटी है वो यहाँ पे पार्टिसिपेट करती है। इसी ही समक्का सरलम्मा नाम के फेस्टिवल में जतारा में हमको देखने को मिलता है जो जैगरी है, जो गुड़ है, जो जैगरी है, आप देखें कि हमारे जो पूर्वज हुआ करते थे वो काफ़ी ज़्यादा अपने जो डेली डाइट के अंदर उसको यूज किया करते थे, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग जो शुगर है वो नहीं हुआ करती थी उस समय में। तो जैगरी का यहाँ पे इम्पोर्टेंस को शो किया गया है कि अगर कोई पर्सन है उसकी इक्वल वेट की यहाँ पे जो जैगरी है जिसको गोल्ड के रूप में यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो बंगाराम उसको बोला जाता है, बंगाराम ऑफर किया जाता है equal to the weight of the goddess के रूप में। यहाँ पे गोडेस को ये जो बेसिकली जैगरी है वो ऑफर की जाती है इस समक्का सरलम्मा के अंदर। लास्ट ईयर हमारे जो कल्चरल मिनिस्टर हैं वो यहाँ पे विजिट किए थे और उन्होंने भी जो जैगरी है वो।
माँ समक्का सरलम्मा है उनको ऑफर किया था। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस समक्का सरलम्मा बेसिकली जतारा की, तो ऐसा माना जाता है कि जो समक्का सरलम्मा है उन्हीं के जो सन हुआ करते थे वागु, तो जमपन्ना वागु हैं, जमपन्ना वागु के ऊपर काकतीय डायनेस्टी के जो लोग हैं वो अटैक करते हैं और काकतीय डायनेस्टी से अपने एरिया को यहाँ बचाने के लिए जमपन्ना वागु हैं वो गोदावरी नदी के अंदर बेसिकली यहाँ पे जो लड़ाई है, जो रेजिस्ट है वो करते हैं और उन्हीं के अंदर उनकी डेथ हो जाती है। तो जो गोदावरी का जो कलर है वो वहाँ पे बेसिकली आपको रेड देखने को मिलता है। ऐसा वहाँ के जो जो लोग हैं अपनी स्पिरिचुअलिटी के अकॉर्डिंग इस बात को मानते हैं। अगर हम बात करें साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पे जो रेड कलर है वो बेसिकली वहाँ पे जो सोइल का जो कंपोजिशन है उसकी वजह से है। तो काका ऐसा भी माना जाता है कि जैसे ही वो अटैक ख़त्म होता है, जो समय ख़त्म हुआ, उसके बाद में जो काकतीय डायनेस्टी है वो यहाँ पे डिक्लाइन में आती है और काकतीय डायनेस्टी यहाँ पे ख़त्म होती है। स्टूडेंट्स, जो कोया नाम की जो ट्राइब है, वादार नाम की जो ट्राइब है, वो ट्राइब इस फेस्टिवल के अंदर काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूट करते हैं, काफ़ी ज़्यादा इन्होंने कंट्रीब्यूट करते हैं समक्का सरलम्मा के बारे में। तो ट्राइबल्स का जो कुंभ मेला है, ट्राइबल्स का सबसे बड़ा जो गैदरिंग है, उसको यहाँ पे समक्का सरलम्मा के रूप में से जाना जाता है। इसके अंदर हमारी जो प्रेसिडेंट हैं वो विजिट करे हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक की, बेसिकली जी ट्वेंटी की जो समिट है वो इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइज होने वाली है नेक्स्ट ईयर। जी ट्वेंटी एक फोरम है जिसका टेम्परेरी हेडक्वार्टर होता है और इंडिया के अंदर इसका टेम्परेरी हेडक्वार्टर होगा वन ईयर के लिए। अब यहाँ पे जो समिट ऑर्गेनाइज होगी तो इंडिया यहाँ पे बेसिकली अपनी जो कल्चरल डिप्लोमेसी है, जो सॉफ्ट कल्चरल डिप्लोमेसी है, उसको शो करने की कोशिश की गई है इंडिया के द्वारा। तो जो लोगो जो इंडिया के द्वारा तैयार किया गया है जी ट्वेंटी समिट के लिए, जिसके अंदर इंडिया के द्वारा यहाँ पे वासुदेव कुटुंबकम का जो कॉन्सेप्ट है उसको डिलीवर करने की कोशिश की गई है। One earth one family and one future की यहाँ पे बात की गई है कि कैसे फ्यूचर को यहाँ पे हमको प्रोटेक्ट रखना है, क्लाइमेट चेंज के जो प्रेजेंट इश्यूज हैं उनको डील करना है। हमारी अर्थ एक ही हमारी फैमिली है, वासुदेव कुटुंबकम कि हमारी जो कंप्लीट अर्थ है वो हमारे यहाँ पे हमारा बेसिकली एक ही फैमिली है। तो ये इंडिया के द्वारा शो करने की कोशिश की गई है। तो इंडिया के द्वारा जो लोगो बनाया गया है जी ट्वेंटी समिट के लिए, उस समिट के लोगों को यहाँ पे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा हमारे जो अगर हम बात करें जो हिस्टोरिकल साइट्स हैं, जो ऐसे ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं हंड्रेड के आसपास, उन मॉन्यूमेंट्स के अंदर उस लोगों को यहाँ पे बेसिकली इल्यूमिनेट किया गया, उसको लगाया गया, लाइटनिंग की गई, जिससे लोगों लोग इसके बारे में अवेयर हों। इंडिया का जो यहाँ पे डिप्लोमेसी है या मॉन्यूमेंट्स है उनके बारे में जो वर्ल्ड के अंदर उन लोगों को पता लगे, क्योंकि सभी कंट्रीज के जो डेलीगेशन है वो यहाँ पे विजिट करेंगे जो जी ट्वेंटी के मेंबर हैं। तो बेसिकली ये जो टॉपिक है वो इतना डिटेल में नहीं है, बट हम कुछ मॉन्यूमेंट्स ऐसे हैं उनके बारे में हम दो तीन लाइन जो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन है वो गैदर करते हैं यहाँ पे।
सबसे पहले हम बात करें हुमायूं टॉम पे ऊपर ये जो जी ट्वेंटी का जो लोगो है वो शो करने की कोशिश की गई है। हुमायूं टॉम के बारे में स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए। हुमायूं टॉम बेसिकली पहला ऐसा गार्डन टॉम था जो भारत में इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो बनाया गया। इस हुमायूं टॉम को जो हुमायूं की जो विडो हैं हमीदा बानो बेगम, उनके द्वारा इस, इस जो हुमायूं टॉम है उसको बनाया गया है हुमायूं की याद में। पर्शियन आर्किटेक्ट हुआ करते थे जिनको बेसिकली जो फंडिंग है जो अकबर के द्वारा, जो हुमायूं के बेटे हैं अकबर, उनके द्वारा इसको प्रोवाइड की गई। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है हुमायूं का जो टॉम है जो दिल्ली के अंदर लोकेटेड है, तो आपको कभी समय मिले तो ज़रूर जाइएगा। इसके अंदर बेसिकली पर्शियन आर्किटेक्चर आपको देखने को मिलेगा, छतरी आपको देखने को मिलेंगी, आपको जो चार बाग का जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे हुमायूं टॉम लोकेटेड है, तो यहाँ पे जो चार बाग यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको। तो इस तरीके से जो आर्किटेक्चर है वो शो करने की कोशिश की गई है। सेकंड है स्टूडेंट्स रेड फोर्ट के बारे में। रेड फोर्ट बेसिकली शाहजहाँ के द्वारा डेवलप किया गया था। शाहजहाँ का यहाँ पे मेन कॉन्सेप्ट ये था कि उनको आगरा से दिल्ली के लिए अपनी जो कैपिटल है वो ट्रांसफ़र करनी थी। अगर हम बात करें उनकी जो नई कैपिटल जो बनने वाली थी दिल्ली में, उसको शाहजहानाबाद के नाम से जाना जाता था, शाहजहानाबाद के नाम से। अगर हम बात करें इनिशियली ये जो लाल किला है इसको किला ए मुबारक के रूप से भी जाना जाता था, द ब्लेस्ड फॉर जो फोर्ट है उसके रूप से भी। बट स्टूडेंट शाहजहाँ कभी भी इस फोर्ट के अंदर में जो रेड फोर्ट है उसके अंदर नहीं रह पाए, क्योंकि जब ये कंस्ट्रक्ट होके जब तैयार होने लगा तो उस समय में जो औरंगजेब है वो पावर के अंदर आ चुके थे और शाहजहाँ को उन्होंने बेसिकली आगरा के अंदर जो हाउस अरेस्ट है उसके अंदर में उसको रख दिया था। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स रेड फोर्ट के अंदर अपना जो 15 अगस्त है, जो इंडिपेंडेंस डे का जो सेलिब्रेशन किया जाता है, जो फ्लैग का होस्टिंग किया जाता है, वो यहीं से ही हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर करते हैं, रेड फोर्ट से ही। इसी रेड फोर्ट के अंदर आपको देखने को मिलेगा जो बहादुर शाह सेकंड हैं, जो 1857 के समय में जो जिनको राजा माना गया था हमारे जो रिवॉल्यूशनरी हैं उनके द्वारा, तो बहादुर शाह सेकंड का जो कोरोनेशन है वो भी यहीं पे ही हुआ था, इसी रेड फोर्ट के अंदर में। इसके अलावा स्टूडेंट 1739 के समय में जब बैटल ऑफ करनाल लड़ा गया था और यहाँ पे एक इन्वेडर आते हैं नादिर शाह, नादिर शाह ने जब इंडिया के ऊपर अटैक किया था तो उसके अंदर इसको भी डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की थी। नादिर शाह जब 1739 में इंडिया में विजिट किए थे उस समय में। इसके अलावा जो एक मॉन्यूमेंट है वो है पुराना किला। ये पुराना किला को भी यहाँ पे इल्यूमिनेट करने की कोशिश की गई है। जी ट्वेंटी का हमारा जो लोगो है, जो हमारा यहाँ पे मैसेज है, उसको शो करने की कोशिश की गई है। पुराना किला बेसिकली यहाँ पे हुमायूं के द्वारा बनाया गया था। स्टूडेंट्स हुमायूं के द्वारा जो बाबर हैं, बाबर के द्वारा मुगल डायनेस्टी यहाँ पे फाउंड की गई। सेकंड उनके बेटे होते हैं हुमायूं, जिनका कंप्लीट समय यहाँ पे क्राइसिस में होता है, क्योंकि जो शेरशाह सूरी हैं, शेरशाह सूरी उस समय में पावरफुल होते हैं और हुमायूं कंटिन्यू यहाँ पे अपना जो हार्डवर्क कहेंगे कि हार्ड समय था उनका, कंप्लीट जो रूल का जो समय था। तो हुमायूं के द्वारा ये जो पुराना किला है वो फाउंड किया गया था। बट अगर हम बात करें कि जो कुछ इसका जो हिस्सा है वो यहाँ पे शेरशाह सूरी के द्वारा भी डेवलप किया गया है। और इसके अलावा स्टूडेंट्स हम बात करें कि जो हुमायूं है, हुमायूं का अपना जो नया कैपिटल का फाउंडेशन रखने की उनका कुछ इच्छा थी और उन्होंने जो नया कैपिटल है उसका नाम यहाँ पे रखा था दीन पनाह। ये आपको पता होना चाहिए, हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन है जो थोड़ी बहुत इनके बारे में पता है वो हम डिस्कस कर रहे हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है कुतुब मीनार। कुतुब मीनार आपको कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया, इल्तुतमिश के द्वारा इसको कंप्लीट किया गया और हमको मोहम्मद बिन तुगलक जो हैं उनके द्वारा भी इसको रिकंस्ट्रक्ट या इसको रिनोवेट करने की कोशिश की गई थी। 1191-92 के समय में बैटल ऑफ तराइन है वो लड़ाई जाती है, पृथ्वीराज चौहान की यहाँ पे डिफीट होती है। मोहम्मद गोरी के कोई भी वारिस ना होने की वजह से मोहम्मद गोरी की 1206 के अंदर डेथ हो जाती है। उसके बाद में कुतुबुद्दीन ऐबक जो हैं वो पावर के अंदर आते हैं, उसको स्लेव डायनेस्टी भी कहा जाती है या ममलूक डायनेस्टी के रूप से भी जाना जाता है। तो उनके द्वारा जो कुतुब मीनार है उसको कंस्ट्रक्ट किया गया। कुतुब मीनार बेसिकली एक सूफी सेंट है बख्तियार काकी, उनकी याद में इसको बनाया गया था। गोलकोंडा फोर्ट की अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, गोलकोंडा जो हैदराबाद के अंदर लोकेटेड है, ये बेसिकली अगर हम बात करें ओरिजिनली ये मड फोर्ट के रूप में हुआ करता था, बट बाद में जो बहमानी सुल्तान हैं तो कुतुब शाही डायनेस्टी हैं उनके द्वारा इसको फोर्टिफाइड किया गया था। और कुतुब शाही डायनेस्टी का ये मेन यहाँ पे कैपिटल हुआ करता था गोलकोंडा, तो ये आपको पता होना चाहिए गोलकोंडा के बारे में। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स नेक्स्ट नेक्स्ट जो मॉन्यूमेंट है जिसके अंदर जी ट्वेंटी का जो लोगो है इल्यूमिनेट किया गया है वो है शंकराचार्य का जो टेम्पल है जम्मू एंड कश्मीर में। तो स्टूडेंट्स जो श्रीनगर का नॉर्दर्न पार्ट है उसके अंदर ये लोकेटेड है। बेसिकली ये जो जम्बा जम्बावान जो रेंज है वहाँ पे ये टेम्पल है वो लोकेटेड है शंकराचार्य का। इसको जयेश्वरा टेम्पल के रूप से भी जाना जाता है वहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर में। रमप्पा टेम्पल जिसके बारे में अभी हमने डिस्कस किया था, काकतीय डायनेस्टी के समय में जो प्रतापरुद्रा हैं, गणपति देवा हैं, उनके द्वारा इसके, उनके मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा इसको कंस्ट्रक्ट किया गया। पर ओनली ऐसा टेम्पल है जो इसके आर्किटेक्ट हैं रमप्पा, उनके नाम पे इसको रखा गया है। यूनेस्को हेरिटेज साइट है ये, बेसिकली आपको पता होना चाहिए। श्री वीरपक्सा टेम्पल हम्पी जो कर्नाटका के अंदर लोकेटेड है। श्री वीरपक्सा टेम्पल आपको पता होना चाहिए यूनेस्को हेरिटेज साइट है जो हम्पी ग्रुप ऑफ टेम्पल्स जिनको यूनेस्को साइट माना गया है। हम्पी जो बेसिकली विजयनगर एम्पायर की यहाँ पे कैपिटल हुआ करती थी। वीरपक्सा टेम्पल की अगर हम बात करें भगवान जो शिव हैं उनको ये डेडिकेटेड है ये टेम्पल। तो देवराया सेकंड हुआ करते थे विजयनगर एम्पायर के समय में, जो देवराया सेकंड हुआ करते थे विजयनगर एम्पायर के समय में। विजयनगर आपको पता होना चाहिए कि जो 1336 में जिसको इस्टेब्लिश किया गया हरिहरा एंड बुक्का नाम से। तो देवराया सेकंड के एक मिनिश एक यहाँ पे जो छत्रप हुआ करते थे लखन, लखन नाम से इनके एक छत्रप थे, उनके द्वारा इसको बनाया गया है वीर पक्सा टेम्पल को। हम्पी यहाँ पे विजयनगर की कैपिटल हुआ करती थी स्टूडेंट्स, और कौन सी नदी के किनारे पे बसी हुई है, तुंगभद्रा नाम की एक नदी है, उसके किनारे पे ये बसी हुई है हम्पी नाम की जो सिटी है जो। स्टूडेंट्स इसके अलावा नालंदा महाविहारा है जो बिहार के अंदर लोकेटेड है, तो वहाँ पे भी बेसिकली हमारा जी ट्वेंटी का जो लोगो है उसको इल्यूमिनेट करने की कोशिश की गई है। जो जी ट्वेंटी का जो हमारा मैसेज है हमारे कंट्री का, वहाँ पे उसको दिखाया गया है। नालंदा महाविहारा एक लर्निंग सेंटर पुराने समय की एक यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, हमारे जो बुद्धिज्म से रिलेटेड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एक इंस्टीट्यूशन है। कुमार गुप्ता के द्वारा जो नालंदा यूनिवर्सिटी है उसको डेवलप किया गया था, ये आपको पता होना चाहिए। गुप्ता डायनेस्टी में कुमार गुप्ता हैं, उनके द्वारा नालंदा यूनिवर्सिटी को यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया था। तो ये बेसिकली स्टूडेंट्स हमारा दिसंबर का करंट अफेयर के टॉपिक्स थे जिनको हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। रेड फोर्ट है, हुमायूं टॉम है, तो ये कुछ मॉन्यूमेंट हैं जिनको इल्यूमिनेट किया गया, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट यहाँ पे हमने डिस्कस किए हैं। वैसे तो काफ़ी सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, आप कितना भी डिस्कस कर सकते हो जितना चाहो। इसके अलावा स्टूडेंट्स हम बात करें कि हमने यहाँ पे समक्का सरलम्मा जो फेस्टिवल है, ट्राइबल्स का जो कुंभ मेला है, उसके बारे में डिस्कस किया। हमने रमप्पा टेम्पल और भद्राचलम जो टेम्पल्स हैं उनके बारे में डिस्कस किया। प्रसाद स्कीम के थ्रू जो हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट के द्वारा वहाँ पे उस फाउंडेशन स्टोन रखा गया है उनके लिए। वीर बाल दिवस के बारे में हमने डिस्कस किया, गुरु गोविंद सिंह के बच्चों का जो सेक्रीफाइस है, जो साहिबजादा जोरावर सिंह हैं और साहिबजादा फतेह सिंह हैं, उनका जो सेक्रीफाइस है उसको शो करता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स हमने कन्हेरी केव्स के बारे में बात की कि कैसे जो कन्हेरी केव्स हैं वो एक इम्पोर्टेंट बुद्धिस्ट सेंटर हुआ करते थे उस समय में, तो उसके बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया। हमने जेसी बोस जी का जो कंट्रीब्यूशन है साइंटिफिक में या सत्याग्रही के रूप में जो कंट्रीब्यूशन उन्होंने प्ले किया है कॉलोनियल एरा के समय में, उसके बारे में बात की। और हमने यहाँ पे डिस्कस किया म्यूजियम ग्रांट स्कीम के बारे में, जिसमें हमने वडनगर है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया है स्टूडेंट्स। तो ये हमारा करंट अफेयर का डिस्कशन वीडियो था, आप बने रहिए हमारे साथ, हम इसी तरीके से आपको अपडेट करते रहेंगे स्टूडेंट्स। तो thank you students, thank you very much.